हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 10। क्या कह रहा है, सेम है लास्ट वन पैटर्न के ऊपर ही, बस थोड़ा सा फोकस करना है आपको क्वेश्चन पर। टू वेसल्स हैं, A and B contains milk and water in the ratio three ratio two. तो मैं सबसे पहले क्या लिखूंगा, quantity of milk in vessel A. सबसे पहले मैं लिख रहा हूं यहाँ पर quantity of milk in vessel A. A में देखो ये मिल्क है आगे वाला, पीछे वाला वाटर है, तो मिल्क के लिए थ्री बाय फाइव हो गई आपके पास, ठीक है। ये इसका क्या है, पार्ट है, थ्री बाय फाइव फाइव पार्ट। ये रेशियो के अंदर लिखते हैं ना, इसका मतलब समझ में आता है ना, पार्ट का मतलब आपको इसका इतना पार्ट जो है मिल्क का है, क्योंकि मैं परफेक्टली जो वैल्यू तो निकाल नहीं सकता हूँ बिकॉज ऑफ डेट। नेक्स्ट देखो आपके पास quantity of milk in vessel B. B vessel में से आ, मिल्क का पार्ट कितना है, सेवन बाय ट्वेंटी पार्ट के। समझ में आ गया यहाँ तक? बिल्कुल सर, बिल्कुल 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 बिल्कुल, ठीक है। अब सुनना आगे, they are mixed in the ratio, इस रेशियो में मिक्स हो रहे हैं, मतलब ये फाइनल आंसर है आपका ना। Find the ratio of milk and water in the final mixture में कितना रेशियो होगा। मान लेते हैं ऐसा कि जो फाइनल रेशियो है उसमें से केवल मिक्स, केवल मिल्क का पार्ट बता रहा हूं, केवल मिल्क का पार्ट बता रहा हूं ना, quantity of milk in final mixture है ना, फाइनल मिक्सचर में मैं मान लेता हूं उसका पार्ट कितना है, एक्स अपॉन वाई है, या फिर आ, कोई और भी वेरिएबल यूज कर सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। अब हम क्या करते थे हमेशा याद करो लास्ट के, इनका डिनोमिनेटर क्या करते थे, सेम करते थे। तो डिनोमिनेटर सेम करने के लिए क्या एलसीएम निकालना पड़ेगा, निकालो LCM of five comma twenty comma y कितना निकल के आएगा, ट्वेंटी वाई निकल के आएगा। कैसे, ऐसे निकालते हो ना एलसीएम भाई, five twenty comma y, five one ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फिर फोर वन ज़ा फोर, फिर वाई वन ज़ा वाई, ऐसे ले लो, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी वाई है ना। अब मुझे यहाँ पर ट्वेंटी करना है सब जगह पे, चलो कैसे करेंगे, मिल्क इन वेसल ए के अंदर तो क्या हो जाएगा, थ्री बाय फाइव है, तो मैं यहाँ पर ऊपर नीचे किसको मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, फोर वाई अपॉन फोर वाई से, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व वाई, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी वाई। समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ। Milk in vessel B, B कितना है, सेवन बाय ट्वेंटी पार्ट है, तो ये तो पहले से ट्वेंटी है ना, इसमें तो कोई जरूरत ही नहीं है, ठीक है, तो फिर रहने दो इसको, है ना। अच्छा इसमें जरूरत है वाई वाई से तो करना पड़ेगा ना यार, इसमें यार वाई वाई से तो करो, seven y upon twenty y, यहाँ तक समझ में आ गया मेरे हिसाब से, ठीक है भाई, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ सभी स्टूडेंट्स को। चलिए ओके, आगे नेक्स्ट वन ये रहा।
Quantity of milk in final mixture, इसमें कितना हो जाएगा, एक्स अपॉन वाई है तो मुझे ट्वेंटी करना है तो ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी से कर देता हूँ। So this is twenty x, this is twenty y. अब ठीक है, अब आप अपने उस पर आ जाओ फॉर्म पे, फॉर्मूले के फॉर्म क्या होती है देखो, बीच में लिखता हूं मैं एम की वैल्यू है ना हमेशा, वो होगी twenty x upon twenty y. Okay, इधर लिखेंगे हम चीपर वाली वैल्यू। अब चीपर वाली मुझे दिख रहा है डिनोमिनेटर ट्वेंटी वाई हो गया दोनों का, तो चीपर समझ में आ रहा है कौन सा है इनके अंदर से, कौन सा चीपर हो रहा दिख रहा है, this is seven y, this is twelve y. तो ऑटोमेटिकली मुझे दिख रहा है चीपर कौन सा है इस बार, बी वाला है, ए वाला नहीं है, इसलिए आगे वाली वैल्यू मत लिख देना ना जल्दबाजी में। तो seven y upon upon twenty y ऐसे पुट करना है, और ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व वाई अपॉन, बताओ यहां तक समझ में आ गया सबको, ठीक है। अब ये वाला चीपर है और मुझे पता है ये वाला डियरर, ये लाइक सी, ये लाइक डी, ऐसा, ठीक है। यहां मैं क्या करता हूं, twelve y upon twenty y minus twenty x upon twenty y करूंगा, और यहां क्या करूंगा twenty x upon twenty y minus seven y upon twenty y करूंगा। बताओ समझ में आया क्या? थोड़ा सा अटपटा है बस, थोड़ा सा फोकस करना, समझ में आ जाएगा क्या कहना चाह रहा है ये, ठीक है। यहाँ हम क्या करते हैं, m ग्रेटर होता है, m में से वैल्यू को माइनस करते हैं, यहाँ पे d ग्रेटर होता है, d में से हम m को माइनस करते हैं, ठीक है। अब आ जाओ अपने फॉर्मूले पे। फॉर्मूला क्या होता है मेरे पास, क्वांटिटी ऑफ मिक्सचर A और यहाँ पर क्वांटिटी ऑफ मिक्सचर B। तो मेरे पास ये क्या हो जाएगी वैल्यू, मेरे पास ये मेरे पास क्या है, B है, है ना, ये मेरे पास क्या है, ए की क्वांटिटी है, ये सेवन वाई जो है ना, ये वाली मेरे पास बी की क्वांटिटी और ये वाली मेरे पास ए की क्वांटिटी, उनका रेशियो क्या दे रखा है मिक्सेस का, टू रेशियो थ्री दे रखा है। अब आप थोड़ा सा ध्यान देना इस क्वेश्चन पे कि अपन को यहाँ पर कुछ थोड़े सा चेंजेस करना है। कैसे चेंजेस करना है देखो ध्यान से समझना इस वाली लाइन को ना, ये इंपॉर्टेंट है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन मैं ये कह सकता हूं आपसे, इनका जो रेशो है, इनका जो रेशो है कौन सी वैल्यू का, इस वैल्यू का और इस वैल्यू का ratio, ratio of mix, ratio of mixtures होता है जो गिवन है मेरे पास पहले से। ये वैल्यू क्या है मेरे पास, twelve y upon twenty y minus twenty x upon twenty y. इधर देखो twenty x upon twenty y minus seven y upon twenty y है ना। ये रेशो क्या है मेरे पास गिवन है two ratio three, but focus करना ये टू रेशो थ्री जो मेरे पास गिवन है ये ए और बी के लिए गिवन है, बट मैंने स्टार्टिंग में क्या पुट कर दिया, बी पुट कर दिया है और फिर ए है मेरे पास, तो ये रेशो भी क्या हो जाएगा थ्री बाय टू हो जाएगा। ये थ्री बाय क्यू टू क्यों समझ में आया, क्योंकि ये ए बी से चल रहा था बट यहाँ पर आकर थोड़ा सा चेंज हो गया कि वह जो चीपर वाला केस था वो बी हो गया था, इसीलिए। समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ। अब आप इसको सॉल्व करो, यहाँ तो मैं ऊपर एलसीएम ले लूंगा तो ये ट्वेंटी वाई हो जाएगा और ऊपर twelve y minus twenty x बचेगा।
डिनोमिनेटर में देखो यहाँ पर भी ट्वेंटी वाई हो जाएगा और ये यहाँ पर twenty x minus seven y हो जाएगा। ट्वेंटी वाई से ट्वेंटी वाई चला गया। अब देखो क्या बचा finally, three by two equal, यहाँ पर पॉज करके नोट कर लेना एक बार आप, है ना। यहाँ क्या बचा आपके पास, थ्री बाय टू इक्वल्स ये है twelve y minus twenty x, ध्यान से देखना एक बार, ध्यान से देखना आप, twelve y minus twenty x upon twenty x minus seven y. क्या करें, cross multiply, twenty x minus seven y, twelve y minus twenty x, okay. Three two जा सिक्स, सिक्सटी एक्स, थ्री सेवन जा twenty one y, twenty four y minus two two जा फोर, फोर्टी एक्स। एक्स की वैल्यूज एक तरफ कर देता हूँ, sixty x plus forty x equals to twenty four y plus twenty one y, hundred x, और ये कितना हो गया आपके पास twenty four, okay okay okay, twenty twenty forty and forty five हो रहा है ये तो, एक सेकंड यार, है ना। अगर मुझे x अपॉन वाई निकालना है तो फोर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड करना चाहिए मुझे, फाइव टू ज़ा एंड फाइव नाइन ज़ा। अब आप थोड़ा सा फोकस करना, जो x अपॉन वाई रेशो आया है नाइन बाय ट्वेंटी, ये मेरा आंसर हो जाता, बट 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 ये जो रेशो मैंने x अपॉन वाई लेट किया था, ये एक्चुअल में कैसे लेट किया था कि ये केवल मिल्क का रेशो है। क्या किसका रेशो है, मिल्क का रेशो है। तो ऊपर तो क्वांटिटी ऑफ मिल्क है और नीचे टोटल है मिल्क, और जो टोटल वाला पार्ट होता है ना वो वाला पार्ट, जैसे यहाँ अपन थ्री रेशो टू के लिए मिल्क क्या लिखते हैं, थ्री अपॉन फाइव लिखते हैं, तो उसमें मिल्क और वाटर दोनों ऐड रहते हैं मेरे पास उस वाली कंडीशन है ना। बट यहाँ मुझे क्या करना है, मिल्क और वाटर को सेपरेटली निकालना है। क्या निकालना है, मिल्क और वाटर को सेपरेटली निकालना है। तो required ratio of milk and water, समझना आप, मिल्क एंड वाटर अगर मुझे सेपरेट करना है तो ऊपर मुझे नाइन लिखना पड़ेगा और नीचे ट्वेंटी माइनस नाइन, तो कितना हो गया ये नाइन बाय इलेवन, यानी नाइन रेशो इलेवन आपका आंसर हो गया है। ठीक है, तो ये हो गया कंप्लीट आपके पास required ratio nine ratio eleven. This is your answer of question number ten.